नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में सेवामुक्त की गई अठारह हजार आंगनबाड़ी सेविकाओं को मिली नौकरी। Bihar के जिले में लगेगा दस से अधिक नया उद्योग। बाढ़ व सिंचाई परियोजनाओं की अब होगी online मॉनिटरिंग। BPSC ने जारी किए सहायक अभियंता का रिजल्ट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस दिन पहुंच रहे हैं Bihar. इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में सेवामुक्त की गई अठारह हजार आंगनबाड़ी सेविकाओं को मिली नौकरी। बीते दिन देर शाम समाज कल्याण विभाग के द्वारा छुट्टी होने के बावजूद भी Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के दिए गए निर्देश के अनुसार आदेश जारी करते हुए यह जानकारी दी गई है कि Bihar की वह अठारह हजार दो सौ बीस आंगनबाड़ी सेविकाएं जिनकी नौकरी Bihar में हड़ताल करने के आरोप में खत्म कर दी गई थी, उन्हें अब फिर से नौकरी बहाल कर दी गई है। बता दें कि समाज कल्याण विभाग के द्वारा जारी किए गए पत्र में कहा गया है कि हर हड़ताल अवधि में कतिपय जिला प्रोग्राम पदाधिकारी द्वारा चयन मुक्त की गई आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के चयन मुक्ति आदेश को सम्यक विचारोपरांत निरस्त किया जाता है। संबंधित सेविका या सहायिका अपने कर्तव्य पर योगदान देंगी। हड़ताल अवधि से योगदान अवधि तक किसी प्रकार का मानदेय, प्रोत्साहन राशि आदि नहीं होगा। Bihar के जिले में लगेगा दस से अधिक नया उद्योग। Bihar के गया के बियाडा के औद्योगिक क्षेत्र गुरारू में करीब दो सौ करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट कर छोटे से लेकर बड़े उद्योग के करीब दस नए यूनिट शुरू होने वाले हैं, जिससे न केवल इस क्षेत्र का विकास तेजी से होगा बल्कि तीन से चार हजार लोगों को रोजगार के नए अवसर भी मिलेंगे। बता दें कि इन दस नए उद्योग में सबसे महत्वपूर्ण टेक्सटाइल मिल और आईबी फ्लूइड यूनिट शामिल है, जिसका निर्माण सात एकड़ और दो दशमलव पाँच एकड़ में किया जाएगा और उम्मीद की जा रही है कि अप्रैल मई महीने में दोनों यूनिट से उत्पादन कार्य भी शुरू हो जाएगा। बता दें कि फिलहाल टेक्सटाइल यूनिट में ट्रायल के रूप में मशीन चलाई जा रही है। वहीं फूड प्रोसेसिंग यूनिट के तहत यहां राइस मिल से उत्पादन शुरू हो गया है। मालूम हो कि यहां दो राइस मिल, एक फ्लोर मिल और बैग निर्माण यूनिट आदि खुलने वाले हैं। यहां से निर्मित सामान देश के विभिन्न स्थानों के अलावा विदेशों में भी भेजे जाएंगे और रोजगार के लिए स्थानीय लोगों को प्राथमिकता दी जाएंगी। एक लाख दस हजार नवनियुक्त शिक्षकों की पोस्टिंग इस दिन से Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण की ली गई परीक्षा के तहत अनुशंसित एक लाख दस हजार नवनियुक्त शिक्षकों की पोस्टिंग की शुरुआत पंद्रह जनवरी से होने वाली है, जो कि बीस जनवरी तक चलेगी। बता दें कि शिक्षकों की पोस्टिंग के लिए स्कूलों का आवंटन रैंडम तरीके से होगा, जो कि सॉफ्टवेयर के माध्यम से पूरी की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पंद्रह जनवरी को भोजपुर, नालंदा, शिवहर, शेखपुरा, लखीसराय और अरवल जिले के लिए पोस्टिंग होगी। तो वहीं सोलह जनवरी को जहानाबाद, बक्सर, मुंगेर, खगड़िया, जमुई एवं सहरसा, सत्रह जनवरी को बांका, अररिया, औरंगाबाद, गोपालगंज, सीतामढ़ी, सुपौल और सिवान, अठारह जनवरी को बेगूसराय, भागलपुर, गया, मधेपुरा, नवादा, रोहतास और पूर्णिया, उन्नीस जनवरी को पटना, मुजफ्फरपुर, वैशाली, दरभंगा, समस्तीपुर और पश्चिम चंपारण तथा बीस जनवरी को पूर्वी चंपारण, किशनगंज, कैमूर, कटिहार, मधुबनी एवं सारण के लिए पोस्टिंग की जाएंगी।
बाढ़ व सिंचाई परियोजनाओं की अब होगी online मॉनिटरिंग। Bihar सरकार के जल संसाधन विभाग के द्वारा Bihar में बाढ़ व सिंचाई परियोजनाओं की online निगरानी करने के लिए विस्तृत कार्य योजना तैयार कर ली गई है। बता दें कि इस कार्य योजना में पायलट प्रोजेक्ट के तहत चार परियोजनाओं को शामिल किया गया है, जिसमें पश्चिमी कोसी परियोजना और पूर्वी गंडक परियोजना मुख्य पायलट प्रोजेक्ट होंगे। इसके अलावा तिरहुत तटबंध व बघा में कटाव निरोध कार्यों की भी online मॉनिटरिंग की जाएगी। इस संबंध में विभाग के अभियंता प्रमुख मुख्यालय के द्वारा दरभंगा और मोतिहारी के मुख्य अभियंता सिंचाई के अलावा मुजफ्फरपुर के बाढ़ एवं जल निस्सरण के मुख्य अभियंता को पत्र भेजकर जानकारी दे दी गई है। ऐसे में अब जल्द ही निगरानी योजना का विस्तार होगा और मुख्य अभियंता के क्षेत्र भी इसमें शामिल हो जाएंगे। बता दें कि निगरानी के लिए वेब सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाएगा, जिससे रोजाना ही हो रहे कार्यों की गुणवत्ता और कार्य की प्रगति की भी मॉनिटरिंग की जा सकेगी। परियोजनाओं से जुड़े सारे कार्यपालक अभियंताओं के द्वारा नियमित रूप से योजना से संबंधित जानकारी आंकड़े अपलोड करने होंगे, जो निगरानी का सबसे बड़ा आधार बनेगा और इसी के आधार पर मुख्यालय परियोजनाओं से संबंधित अपनी रिपोर्ट तैयार करेगा। Bihar की आठ साल की Mahalaya ने इस film में निभाई मुख्य भूमिका। Bihar से कई ऐसे लोग हैं जो फिल्मों की दुनिया में अपनी पहचान बनाकर नाम कमा रहे हैं और राज्य का नाम रोशन कर रहे हैं। बता दें कि अब Bihar के भागलपुर जिले के तिलका मांझी की रहने वाली आठ साल की Mahalaya बोध film खौफ में नजर आने वाली हैं। यह film मार्च तक ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होगी और इस film में Mahalaya बोध के द्वारा मुख्य किरदार निभाया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह film शोषण पर बनी हुई है, जिसे मनोज कृष्ण के द्वारा डायरेक्ट किया गया है और इसकी शूटिंग दिल्ली में हुई है। वहीं इस film को करने को लेकर Mahalaya के द्वारा कहा गया है कि उसे film करने में काफी अच्छा लगा। स्कूल में भी इसकी खूब चर्चा हो रही है। वहीं Mahalaya के पिता सुमित कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि Mahalaya तीन साल की उम्र से ही तरह तरह की एक्टिविटी करती थी। इसकी एक्टिंग का एक वीडियो डायरेक्टर मनोज कृष्ण को मिला। इसके बाद उन्होंने बाल शोषण पर आधारित film के लिए Mahalaya को चुना। संजय मिश्रा भी जब भागलपुर पहुंचे थे तो उन्होंने Mahalaya से मुलाकात की थी और उनकी एक्टिंग पसंद की थी। जिले के हेडमास्टरों की सैलरी पर लगी रोक। Bihar के शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाया जा सके, इसके लिए शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak के द्वारा इन दिनों कई फरमान जारी किए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अब KK Pathak के निर्देश पर कैमूर में हेडमास्टरों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की गई है, जिनके द्वारा मास्टर प्लान तैयार नहीं किया गया है। बता दें कि इन हेडमास्टरों के जनवरी महीने के वेतन को रोक दिया गया है। इसको लेकर कैमूर डीएम सावन कुमार के द्वारा पत्र जारी कर आदेश दिया गया है कि एसीएस KK Pathak ने छात्र कोष एवं विकास कोष की राशि से स्कूल के विकास के लिए प्राथमिकता के आधार पर योजनाओं का चयन कर कार्यान्वित करने का निर्देश दिया था, लेकिन उनकी समीक्षा में यह पाया गया है कि निर्देश का अनुपालन शून्य है। इससे हेडमास्टरों की स्वेच्छाचारिता, मनमानेपन एवं अपने दायित्व निर्वहन के प्रति अनिच्छा जाहिर होती है। बता दें कि डीएम ने सभी हेडमास्टरों से आठ जनवरी तक स्पष्टीकरण मांगा है और साथ ही इनके जनवरी के वेतन पर भी रोक लगा दी है।
IMA तक पहुंची KK Pathak और डॉक्टर अजय कुमार की लड़ाई, बुलाई गई इमरजेंसी मीटिंग। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KK Pathak और डॉक्टर अजय कुमार के बीच हुई लड़ाई बढ़ती ही जा रही है। बता दें कि अब अजय कुमार के द्वारा भी KK Pathak के खिलाफ लोकल थाने के एफआईआर दर्ज करवा दिए गए हैं और दो हफ्ते का इंतजार कर रहे हैं ताकि KK Pathak के खिलाफ कार्रवाई हो। अगर इसके बाद भी राज्य सरकार की तरफ से कोई एक्शन नहीं लिया जाता है तो वह कोर्ट की मदद लेंगे। वहीं अब यह मामला IMA तक पहुंच चुका है, जिसको लेकर आज Bihar की राजधानी पटना में एक इमरजेंसी बैठक भी बुलाई गई है, जिसमें डॉक्टर अजय कुमार के द्वारा Bihar IMA के सदस्यों को विस्तार से इस घटना के बारे में सारी जानकारी दी और KK Pathak पर प्रताड़ित करने का आरोप लगाया। उन्होंने बैठक में बताया कि इस मुद्दे को लेकर उन्होंने Bihar के गवर्नर विश्वनाथ आर्लेकर, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, चीफ सेक्रेटरी के साथ साथ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी चिट्ठी लिखी है और मांग की है कि पूरे मामले की जांच की जाए और KK Pathak पर सख्त कार्रवाई की जाए। अगर उन पर कार्रवाई नहीं की जाती है तो वह KK Pathak के खिलाफ लीगल एक्शन भी लेंगे। इन सभी बातों को सुनकर Bihar IMA डॉक्टर अजय कुमार के साथ खड़ा है। बता दें कि एक तरफ जहां डॉक्टर अजय कुमार के द्वारा KK Pathak पर फोन कर अभद्र भाषा का प्रयोग करने का आरोप लगाया गया था, तो वहीं दूसरी ओर इस मामले पर KK Pathak ने अजय कुमार को लीगल नोटिस भेजा है। crypto currency ने मुनाफा का झांसा देकर 2500 लोगों से उन्नीस दशमलव पाँच शून्य करोड़ की की ठगी। crypto currency में भारी मुनाफा का झांसा देकर झारखंड के बोकारो लगभग 2500 लोगों से ब्रह्मपुरा थाने के सोडा गोदाम मोहल्ला निवासी शशि शंकर कुमार उर्फ विक्की के द्वारा उन्नीस दशमलव पाँच शून्य करोड़ की ठगी की गई है, जिसके बाद इस मामले को लेकर रांची साइबर थाने के पुलिस के द्वारा ब्रह्मपुरा थाना पुलिस के सहयोग से उसके घर पर छापेमारी कर विक्की की गिरफ्तारी कर ली गई है। वहीं इस दौरान घर की तलाशी लेने पर crypto currency में निवेश करने में उपयोग किए जाने वाले इलेक्ट्रिक डिवाइस भी जब्त किए गए हैं। फिलहाल विक्की को ट्रांजिट डिमांड के लिए रांची पुलिस के द्वारा मुख्य न्यायाधीश अधिकारी पंकज कुमार लाल के कोर्ट में पेश किया गया है। इसके बाद कोर्ट की ओर से 24 घंटे में के ट्रांजिट डिमांड की अनुमति दे दी गई है और अब विक्की को रांची पुलिस अपने साथ ले गई है। बता दें कि विक्की के विरुद्ध बोकारो जिला के चास थाने के तेलडी निवासी राशन व्यवसायी संतोष कुमार ने झारखंड के सीआईडी के महानिदेशक को आवेदन दिया था। इसके बाद इसके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई थी। BPSC ने जारी किया सहायक अभियंता का रिजल्ट। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा ली गई सहायक अभियंता परीक्षा में शामिल हुए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आयोग की ओर से सहायक अभियंता का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। ऐसे में अभ्यर्थी आयोग की आधिकारिक वेबसाइट www.bpsc.bih.in पर जाकर अपना रिजल्ट देख सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि परीक्षा में कुल 3116 परीक्षार्थी शामिल हुए थे, जिनमें से संतावन उम्मीदवारों को सफल घोषित किया गया था। वहीं इसके अलावा Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा सहायक अभियंता असैनिक प्रतियोगिता परीक्षा का भी संशोधित परीक्षा फल जारी कर दिया गया है, जिसमें 6244 उम्मीदवार के द्वारा भाग लिया गया था और इस पद के लिए 175 उम्मीदवार को सफल घोषित किया गया है।
सीट बंटवारे में कांग्रेस को करना होगा समझौता, अशोक चौधरी। Bihar के भवन निर्माण मंत्री सह जदयू के झारखंड प्रभारी अशोक चौधरी के द्वारा पत्रकारों से बातचीत करते हुए सीट बंटवारे को लेकर अपनी बात कही गई है। उन्होंने कहा है कि हाल ही में चार राज्यों में चुनाव हुए, यदि इन राज्यों में इंडिया गठबंधन के नेता सहयोगी के रूप में प्रचार प्रसार करते तो फिर इसका व्यापक असर देखने को मिलता और भाजपा को काफी नुकसान उठाना पड़ता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और जो रिजल्ट आया वह आप लोगों के सामने है। लोकसभा चुनाव में वह विपक्षी गठबंधन भाजपा को रोकने में सफल होता है तो इसका सबसे अधिक लाभ कांग्रेस को मिलेगा, इसलिए सीटों के बंटवारे में कांग्रेस को थोड़ा समझौता तो करना ही होगा। इसके साथ ही उन्होंने इस दौरान मीडिया के द्वारा पूछे गए सवाल कि झारखंड में जदयू कितनी सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए तैयार है, पर जवाब देते हुए कहा कि चुनाव की घोषणा के बाद पार्टी इस पर आकलन करेगी, अभी इस बारे में कुछ भी कहना उचित नहीं होगा। उन्होंने कहा कि केंद्रीय एजेंसियों की विश्वसनीयता समाप्त हो रही है। सुशील मोदी का लालू तेजस्वी पर हमला। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी के द्वारा पश्चिम बंगाल में राशन घोटाले की जांच करने के लिए टीएमसी नेता के घर पहुंची ईडी की टीम पर हुए जानलेवा हमले को लेकर Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव और रा-, राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पर हमला बोला गया है। उन्होंने कहा है कि पश्चिम बंगाल में ईडी की टीम पर जो जानलेवा हमला किया गया है उस पर कोलकाता हाई कोर्ट ने चिंता जताई है, लेकिन ईडी गठबंधन के नेताओं ने गहरी चुप्पी साध इसका समर्थन किया है। यह चुप्पी संकेत है कि राजद अब Bihar में ईडी सीबीआई की जांच टीम पर ऐसे हमले पर कर सकता है। उन्होंने कहा कि ईडी भ्रष्टाचार के ठोस प्रमाण मिलने के बाद ही किसी के विरुद्ध जांच और पूछताछ जैसी कार्रवाई करता है। टीएमसी, राजद, झामुमो, कांग्रेस या आम आदमी पार्टी के भ्रष्टाचार आरोपी नेता अपने समर्थकों की भीड़ से हमले कराकर केंद्रीय एजेंसियों की जांच से नहीं बच सकते हैं। इन हमलों से जांच एजेंसियां डरने वाली भी नहीं है। नौ-, नौकरी के बदले जमीन मामले में आरोपी लालू परिवार के लोग हो या अलग-अलग मामलों में आरोपी झारखंड और दिल्ली के मुख्यमंत्री, कोई भी ईडी के समन से कब तक बचे रहेंगे? कानून अपना काम करेगी ही। Bihar के आठ सीटों पर चुनाव लड़ने की तैयारी में आरएलजेडी। बीते दिन राष्ट्रीय लोक जनता दल की ओर से शेखपुरा के पटेल चौक स्थित एक निजी सभागार में पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर जयंती को लेकर एक बैठक आयोजित की गई, जिसमें बैठक की अध्यक्षता कर रहे पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जितेंद्र नाथ के द्वारा प्रेस वार्ता कर बताया गया कि पार्टी लोकसभा चुनाव के लिए प्रमुख रूप से आठ संसदीय क्षेत्र पर चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। उन्होंने कहा कि आने वाले लोकसभा चुनाव को देखते हुए पार्टी ने प्रमुख रूप से आठ लोकसभा सीटों को चिन्हित करने का काम किया है। वैसे पार्टी सभी चालीस सीटों पर तैयारी कर रही। जमुई लोकसभा सीट पर एनडीए का कोई भी प्रत्याशी लड़ेगा। हमारी तैयारी इसी तरह रहेगी। इस मजबूती के साथ मुख्य रूप से काराकाट, सीतामढ़ी, जहानाबाद, वाल्मीकि नगर, सुपौल सहित अन्य क्षेत्रों में तैयारी कर रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार अब पलटने वाले नहीं हैं, वह सीधे सलटने वाले हैं। राजद की जो आधार वोट बैंक है उनका विश्वास नीतीश कुमार पर नहीं रहा। वहीं जो नीतीश कुमार के वोटर हैं उनका एक पैसा भी विश्वास आरजेडी नेतृत्व पर नहीं है। दोनों मिल जाएं या कहीं पलट जाएं, लेकिन दो हज़ार चौबीस में सभी सलट जाएंगे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस दिन पहुंच रहे हैं Bihar. तेरह जनवरी को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Bihar के बेतिया पहुंचने वाले हैं, जहां वह शहर के बड़ा रमना मैदान में सभा और दूसरे कार्यक्रम करेंगे। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आगमन को लेकर जिला प्रशासन की टीम के द्वारा तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। इसके अलावा भाजपा के स्थानीय सांसद और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल के द्वारा भी बेतिया के हवाई अड्डे मैदान से लेकर प्रधानमंत्री के कार्यक्रम स्थल रमना मैदान तक का निरीक्षण किया गया है। इस बारे में सांसद डॉक्टर संजय जायसवाल के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तेरह जनवरी को बेतिया में कई विकास योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन करेंगे और साथ ही रमना मैदान में जनसभा करेंगे। प्रधानमंत्री के हाथों एन एच अट्ठाईस बी को जोड़ने वाली रामगढ़वा, सुगौली और मोतिहारी आर ओ भी उद्घाटन किया जाएगा। साथ ही सुगौली सिमरा में स्थापित इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन भी उन्नयन कार्य भी शुरुआत होगी। प्रधानमंत्री दीघा एनएच का काम शुरू होने के आरंभ करेंगे और, और बेतिया पखनाहा तमकुही एनएच सात सौ सत्ताईस ए ए ए का भी काम शुरू होगा। Bihar में इस दिन ट्रैक्टर रैली करेंगे Rakesh Tikait. आगामी इक्कीस जनवरी को किसान नेता Rakesh Tikait एक बार फिर से Bihar दौरे पर आ रहे हैं। दरअसल वह इस दौरान भूमि अधिग्रहण और मुआवजे को लेकर खगड़िया में आयोजित प्रदर्शन में शामिल होने वाले हैं। बता दें कि ट्रैक्टर रैली में Rakesh Tikait के साथ दूसरे राज्यों के भी कई किसान नेता शामिल होंगे। इस बारे में Bihar किसान मंच के प्रदेश अध्यक्ष धीरेन्द्र सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि 21 जनवरी को महेश कुंड से चौथम तक सभी किसान सैकड़ों ट्रैक्टर और बाइक के साथ सड़क पर उतरेंगे और अपनी मांगों को लेकर सरकार को आगाह करेंगे। सरकार हमारी जमीन छीन लेना चाहती है, लेकिन हम सरकार के मंसूबे को सफल नहीं होने देंगे। गैर मजरूआ खास जमीन हमारी है, जिस जमीन का लगान भरा गया हो तो वह जमीन पर बेलगाम कैसे हो सकती है। उन्होंने कहा कि सरकार एनएच एक सौ सात के लिए किसानों की जमीन का अधिग्रहण कर रही है, लेकिन जमीन के मुआवजे का भुगतान का मामला विवाद में पड़ा हुआ है, जिसके लिए किसानों के द्वारा लंबे समय से आंदोलन किया जा रहा। अब इन्हीं सब मुद्दों को लेकर बड़ी संख्या में इक्कीस जनवरी को किसान सड़कों पर उतरेंगे। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल का जारी हुआ रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए हैं, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य पाँच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात सात रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन नौ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह चार रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ पाँच रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव पाँच पाँच रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव सात चार रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव तीन छह रुपए प्रति लीटर कीमत है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है रमन कुमार, मदन कुमार मोहित, राजेश कुमार, राज मिस्त्री, ऋषिकेश शाह, सिकंदर कुमार, राजकिशोर महतो, सादुल्ला पल्लवी, दिलीप मंडल, पवन कुमार सिंह, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद साकिर हुसैन, नौसाद रजा, राजकिशोर महतो, अनवर करीम खान, रंजीत मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार क्या इंडिया गठबंधन 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी के विरुद्ध खड़ा होने में सक्षम है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें।